ओम नमो भगवती वासु दिवाई दोस्तों भगवान विश्णु को घर में ही उपलत ये चीजें चड़ाएं और उनको प्रसंद करें नमबर एक पर है खीर भगवान विश्णु जी को खीर का नैवेद भौत पसंद है खीर कई प्रकार से बनाई जाती है दूसरे नमबर पर है हल्वा सूजी का हल्वा विश्णु जी को अतिन्त प्रिये है तीसे नमबर पर है केला केला भगवान विश्णु को अतिन्त प्रिये है उनके नैवेद में केला होना भी अतिन्त आवशक है अगली बस्तु है तुलसी का पत्ता भगवान विश्णु के पूजन और नैवेद में तुलसी का पत्ता चड़ाना अनिव्यार होता है इससे वो बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं पांचमी बस्तु है श्रीफल यानि नारियल फल और फूल के साथ श्रीफल चड़ाने से भी लक्ष्मिपती अत्यंत प्रसन होते हैं छटी चीज है तिल कहते हैं कि काले तिल और सफेद तिल विश्णु जी के शरील से ही उत्पन हुए हैं एक घी का तीपक जलाकर उसमें काले या सफेद तिल चड़ाएं अगली बस्तु है अक्षत अक्षत का अर्थ चाबल होता है चाबल उनके मस्तक पर लगाते भी हैं और केसर भात बनाकर उन्हें चड़ाते भी हैं आठमी बस्तु है पुष्प आगस्ट पारिजात कमल जुही केवडा मालती बैजन पी के फूल अपित करने से भगवान विश्णु प्रसन होते हैं अगली बस्तु है तुलसी करत जल अमरत वा पंचमरत पुज़ पार्थ वा आरती के बाद तुलसी करत जल अमरत वा पंचमरत चड़ाएं और विश्णु जी को प्रसन करें ये सारी बस्तु हैं चड़ाने से भगवान विश्णु अत्यंत प्रसन होते हैं और मनुकामना को पूरी करते हैं राधे राधे